महमारी में और बड़ी अंबानी अडानी की संपत्ती अलका बोली हम दो हमारे दो गरीबों की जान जाने दो आईए जानते हैं क्या है पूरा मामला कोरोना महमारी के दौरान भारत की बिजनसमैन गौतम अडानी और मुकेश अमबानी की संपत्ती बढ़ती चली जा रही है देखते ही देखते अडानी ग्रूप के चेर्मैन गौतम अडानी एशिया के दूसरे सबसे अमीर शक्स बन चुके हैं इस साल जन्वरी से लेकर अब तक गौतम अडानी की संपत्ती में 32.7 अरब डॉलर का इजाफा हो चुका है ब्लूमबर्ग बिलियनेयर इंडेक्स के मुताबिक एशिया के सबसे अमीर उद्योग पतियों में गौतम अडानी ने दूसरे नमबर पर अपनी जगा बना ली है वहीं Reliance Industries के मालेक मुकेश अमबानी अभी भी एशिया के सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में टॉप पर चल रहे है जिनकी कुल संपत्ती 76.3 अरब डॉलर है माना जा रहा है कि जिस रफ्तार से गौतम अडानी की संपत्ती बढ़ रही है जल्दी वो मुकेश अमबानी को पीछे छोड़ कर एशिया के सबसे अमीर शक्स बन जाएंगे इस वक्त गौतम अडानी की कुल संपत्ती 66.5 अरब डॉलर हो चुकी है इस मामले में कौंग्रिस नेता अलका लांबा ने केंदर में सत्ता रूर मोधी सरकार पर निशाना साधा है उन्होंने लिखा है कि हम दो हमारे दो बाकियों को भूल जाने दो गरीब की जान जाने दो इससे पहले भी कॉंग्रिस कई बात ये कह चुकी है कि केंदर में मोधी सरकार के आने से सबसे ज्यादा फायदा भाजपा के करीबी उद्योगपतियों को ही पहुँचा है अडानी और अम्बानी जैसे उद्योगपतियों की खूब चांदी हो रही है जहां देश में आये कोरोना महा संकट में कई बड़ी कमपनिया डूप चुकी है वहीं अम्बानी और अडानी ने इस आपदा में भी अफसर तलाश कर अपनी संपत्ती बढ़ाने का काम किया है दूसरी तरफ से देश का मध्यम और गरीब वर कोरोना महामारी के साथ साथ बेरोजगारी और महंगाई के बोज तले दपता जा रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा दिखाए गए अच्छे दिनों के सपने के विपरेत आज देश की स्थिती भूक मरी और भयंकर गरीवी तक आप पहुँची है इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट सेक्शन में बताना ना भूले हमारी वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन बटन जरू दबाए ताकि हर खबर आप तक पहुँचती रहे